Hello friends, welcome to Hina chemical. Musk xylol, इसको Musk xylene भी बोला जा सकता है। इसका उपयोग synthetic musk fragrance के तौर पे होता है। ये नेचुरल Musk जैसा इफेक्ट देता है। नेचुरल Musk का जो टोन होता है, फ्लेवर टोन, फ्रेग्रेंस टोन, उसके जैसी इफेक्ट देता है ये। इसका उपयोग Perfume enhancer के रूप में भी किया जा सकता है। इसका यूज़ केमिकल बॉन्डिंग के दौरान जो कंपाउंडिंग बनता है Perfume का, उसके अंदर वन पार्ट ऑफ केमिकल के तौर पे भी यूज़ किया जा सकता है। डिटर्जेंट है, फैब्रिक सॉफ्टनर है, फैब्रिक कंडीशनर है, उसके जो फ्रेग्रेंस को एनहांस करने के लिए Musk xylol का भी यूज़ होता है। एज ए fixative भी इसका यूज़ होता है कई जगह पे। इसका जो नोट्स है, मस्की नोट्स है, तो स्वीट Floral टाइप इसकी इफेक्ट देगा। तो उसकी प्रॉपर्टी की बात की जाए, केस नंबर है इसका 81152, फॉर्मूला इसकी C12H15N3O6। यहाँ पे फॉर्मूला में N3 दिया है, इसको नाइट्रोजन पार्टिकल्स बोला जा सकता है। इसका मतलब ये हुआ कि इसको नाइट्रोमस्क की भी, भी बोला जा सकता है। अपीयरेंस इसका स्लाइटली पेल येलो है, क्रिस्टली टाइप है। क्रिस्टली मानी इतना क्रिस्टली नहीं है, पाउडरी नोट्स टाइप है। वीडियो में आपको दिखेगा कि जैसे ये पाउडर, ये थोड़ा सा क्रिस्टली शाइनिंग पाउडर है ये, तो इस टाइप का ये केमिकल उसकी प्रॉपर्टी है। Flash Point है इसका 93.33 डिग्री सेल्सियस। Shelf लाइफ है इसकी 36 मंथ। अब कौन-कौन से मीडियम में कितनी रेंज में कितनी मात्रा में ये डाइल्यूट होगा, सॉल्व होगा, वो अब आपको बता रहे। जैसे केमिकल है मिथाइल कार्बिटॉल, 100 ग्राम मिथाइल कार्बिटॉल है, उसमें 5.5 ग्राम तक ये Musk xylol डाइल्यूट हो जाएगा। उसके ऊपर आप डालोगे तो थोड़ा सा अनडाइल्यूटेड पार्टिकल्स रह जाएगा। जैसे Benzyl Benzoate है तो 100 ग्राम Benzyl Benzoate के अंदर 25 ग्राम ये Musk xylol बहुत अच्छी तरह डाइल्यूट हो जाता है और अच्छा सा एक ब्लेंड बन जाएगा आपका। मानी 25% इसका डाइल्यूशंस रेशियो आया Benzyl Benzoate के अंदर।
DEP के अंदर 14 ग्राम, 100 ग्राम DEP है उसके अंदर 14 ग्राम तक ये डाइल्यूट हो जाएगा बहुत बढ़िया तरीके से। कोई भी पार्टिकल्स डी DEP के अंदर दिखाई नहीं देगा इसका, अनडाइल्यूटेड हुआ। तो ये 14% जो होता है वो DEP के अंदर इसका रेशियो आया। अब DMP Dimethyl Phthalate 100 ग्राम DMP के अंदर 16 ग्राम Musk xylol डाइल्यूट होता है और बहुत अच्छी तरह से इसका रिजल्टेंट डाइल्यूशन हो जाएगा। Alcohol के अंदर वन ग्राम, वन ग्राम से ऊपर भी होगा, लेकिन वन ग्राम का जो डाइल्यूशंस है वो अच्छा सा आपको एक मस्की नोट्स अपलिफ्ट करेगा हंड्रेड ग्राम Alcohol के अंदर। तो डोजेस की बात की जाए इसके अंदर तो अलग-अलग जो मीडियम है, सॉल्वेंट है, उसके अंदर इसका अलग-अलग डोजेस जाता है। कॉमन इसका डोजेस जो रहता है वो ट्वेंटी परसेंट रहेगा। जैसे Perfume compound के अंदर आपको, आप बोलते हो कि सर Perfume compound के अंदर इसका डोजेस कितना, तो 18 से 20 परसेंट तक इसका डोजेस डाइल्यूशंस का रहेगा। अब इसका जो ऑर्डर है मस्की नोट्स, पहले ही बोला हमने Musk टाइप का ऑर्डर है, स्वीट सॉपी टाइप थोड़ा सा इफेक्ट देता है, नाइट्रो मस्की बोला जा सकता है, इसका फैटी ड्राई सॉपी नोट्स आता है। ये Odor Strength इसकी Medium है। Substantivity टाइमिंग इसका मानी setup timing, chemical bonding timing इसका 400 Hours है। अब इसका कुछ अलग केमिकल के साथ ब्लेंडिंग देखा जाए तो जैसे Floral केमिकल है Iso Butyl Salicylate, ये one kind of floral chemical है, उसके साथ आप Musk xylol का एकॉर्ड बना के चेक कीजिए। जब भी एकॉर्ड बनाते हो, आगे के वीडियो में हमने बताया, ऐसे रेशियो डिफरेंस करके एकॉर्ड बनाओ आप और उसका टेस्टिंग करो। जो भी फ्रेंड्स को इंटरेस्ट है परफ्यूमनरी के अंदर, काफ़ी फ्रेंड्स का कॉल आता है कि सर हमको सीखना है, तो हम ये वीडियो के एंड में जो भी हम ब्लेंडिंग बताते हैं उसके ऊपर आप वर्क करो, उसका मानी टेस्टिंग देखो, उसका नोज़ ट्रेनिंग करो कि कैसी स्मेल आती है, उसके ऊपर से आपको पता चलता जाएगा कि, कि भाई कौन सा केमिकल क्या रिएक्ट करता है। अब दूसरा जो नोट्स है Tonka, Tonka टाइप का जो नोट्स लाना है तो Coumarin के साथ Musk xylol का एक ब्लेंड बनाओ।
फिर woody इफेक्ट के अंदर जाना है तो woody इफेक्ट में Cederwood oil है, कर्मा वुड ऑयल है, फिर I S O E super and Cederwood oil का ब्लेंड के साथ Musk xylol का भी यूज़ करो। अब लास्ट में हम ये इसका थोड़ा मेज़र के साथ बताएंगे कैसे एकॉर्ड बनाता है, बनता है। तो फ्रेंड्स, ऐसे कई सारे वीडियो अब आने वाले केमिकल रिलेटेड, तो जिन्होंने अभी तक मेरी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो नीचे दिए गए लाल बटन को प्रेस करके सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकॉन को भी दबा दीजिए ताकि आने वाली ऐसी chemical related, aroma chemical related video आपके तरफ पहुंच जाए। तो दोस्तों, अभी आगे हम देखेंगे स्वीट Floral मस्की एकॉर्ड कैसे बनता है। इससे स्वीट Floral मस्की एकॉर्ड हम तीन केमिकल का ब्लेंडिंग देखेंगे इसके अंदर। एक है Coumarin, दूसरा है Musk xylol और तीसरा है इथाइल मोल्टाल। तीनों का टेन परसेंट का रेशियो लेंगे। टेन परसेंट सॉल्यूशन आप DPG में बनाओ, DEP में बनाओ, दोनों में से कोई एक के अंदर आप ये इसका सॉल्यूशन बनाओ। अब इसकी फॉर्मेशन क्या होगी कि टेन ग्राम जो Coumarin है टेन परसेंट वाला, टेन परसेंट अभी हमने बोला टेन परसेंट कैसे बनाओगे, जैसे हंड्रेड ग्राम का सॉल्यूशंस बनाना है तो नाइन्टी ग्राम्स आप DPG लो और टेन ग्राम जो है वो Coumarin डाल के उसको डाइल्यूट करो तो टेन परसेंट सॉल्यूशन बनेगा। तो दस ग्राम Coumarin टेन परसेंट वाला, दस ग्राम Musk xylol टेन परसेंट वाला और फाइव ग्राम जो है इथाइल मोल्टाल वो टेन परसेंट वाला। यहाँ मैं मेजर्स ग्राम के अंदर बता रहा हूँ, एम एल में नहीं बता रहा हूँ। ग्राम परफेक्ट वेट आ जाए, क्योंकि आप हर एक के पास वेट होता है, वेट मेजर्स होता है, तो अच्छी तरह ग्राम वेट कर सकते हो आप। मैं पार्ट्स भी नहीं बोलता, कई कई जगह पे पार्ट्स बोला जाता है, पार्ट्स में समझ नहीं आता कि पार्ट्स मानी क्या ले, एम एल ले, ग्राम ले, क्या ले। तो ये मैंने मेज़रमेंट्स ग्राम के अंदर बताया आपको। ऐसा पच्चीस ग्राम का एक एकॉर्ड बना के देखिए आप, उसको पाँच छः दिन रखिए, उसके बाद क्या रिज़ल्ट आता है वो चेक कीजिए। काफ़ी फ्रेंड्स का क्वेश्चन होता है कि सर हम बनाते लेकिन उसका रिज़ल्ट शो आउट तुरंत ही मानी पाँच छः घंटे बाद स्मेल करते कि सर ऐसा रिज़ल्ट नहीं आता। मानी हर केमिकल का बॉन्डिंग का टाइमिंग होता है, उसको मिनिमम आप एक हफ्ते तक छोड़ दो।
जब भी कोई फ्रेंड्स का कॉल आता है, सर हमको कितने दिन जो ब्लेंड करके रखना है, तो हम बोलते हैं मिनिमम ट्वेंटी टू थर्टी डेज आप रख दो, आपको रिज़ल्ट दिखेगा, बहुत बढ़िया तरीके से रिज़ल्ट दिखेगा। तो ये परफ्यूमनरी लाइन में क्या है कि क्या Aroma chemicals, हर एक केमिकल का अलग अलग बॉन्डिंग टाइमिंग होता है, उस हिसाब से वो रिज़ल्ट शो आउट होता है। अब दूसरा एक एकॉर्ड हम बता रहे हैं, woody एकॉर्ड। आगे हमने बोला था सीडर वुड के साथ, तो Cederwood oil, Cederwood oil direct लेना है आपको पाँच ग्राम, I S O E super लेना है दस ग्राम और Musk xylol लेना है आपको थ्री ग्राम। ये तीनों का ऑर्डर बना के आप चेक कीजिए क्या रिजल्ट शो आउट होता है। woody नोट्स है, woody केमिकल है, तो स्वीट तर स्वीट woody होगा, लेकिन थोड़ा सा ये पाउडरी नोट्स पे डाइवर्ट करेगा, सॉपी पाउडरी नोट्स। जैसे कोई वुड हम स्मेल करते हैं तो एकदम डार्क वुड जैसा मानी हाई woody नोट्स नहीं रहेगा, ये Floral सॉपी पाउडरी नोट्स पे जाएगा। और ये एकॉर्ड आप कोई भी रेडी Perfume जो है आपके, उसके अंदर थोड़ा सा woody powder and sweetness tone देना चाहते हो तो ये एकॉर्ड ऐड करके आप वो Perfume का टोन भी चेंज कर सकते हो। तो फ्रेंड्स, आज का ये वीडियो था Musk xylol के बारे में। बहुत ही बढ़िया केमिकल है। ये केमिकल ज़्यादातर अगरबत्ती बिजनेस में यूज़ होता है, परफ्यूमनरी में भी यूज़ होता है, कॉस्मेटिक में भी यूज़ होता है, लेकिन मैक्सिमम अगरबत्ती बिजनेस में बहुत यूज़ होता है। अगरबत्ती बिजनेस में आगे हमने बोला, वैसे कोई भी Perfume का आ, मानी fixative तौर पे उसका एनहांस करना है तो Musk xylol यूज़ होता है, इसके साथ टोनालाइट भी यूज़ होता है अगरबत्ती बिजनेस में कि कोई भी Perfume को अपलिट करना है। तो फ्रेंड्स, आप ये मेरा वीडियो देख रहे हैं, इसके लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद, शुक्रिया। ऐसे आगे वीडियो अब कंसिस्टेंसी आते रहेंगे Aroma chemicals के बारे में, परफ्यूमनरी Raw materials के बारे में। तो प्लीज़ हमारी चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को भी दबा दीजिए, और आपका ये सपोर्ट हमें हमारे लिए बहुत काम आता है। तो फ्रेंड्स, ये वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया, धन्यवाद, जय हिंद, गुड डे।